Hey, so hello everyone, this is CA Aakash Kandoi and I hope every one of you is doing absolutely amazing. तो एग्जाम को हमारे कुछ क्रूशियल डेज बाकी है, बहुत ज़्यादा क्रूशियल डेज बाकी है, राइट? मैं ऐसा मानता हूँ कि ये जो आखिरी के दिन बचे हैं ना, ये सबसे ज़्यादा क्रूशियल है। I tell you the reason also. इसका रीजन ये है कि ना, जैसे हमारे एग्जाम नजदीक आते हैं ना, हम मेहनत कर रहे हैं, हम दस घंटा बारह घंटा रोज पढ़ रहे हैं, लेकिन असली खेल सिर्फ वो हार्डवर्क का नहीं रहा अब। It is also the खेल of your mind, it is also the play of your mind, है ना। एक बात हमेशा ध्यान रखना, आप जितना अपने माइंड को ठंडा रखोगे, जितना अपने माइंड को कंट्रोल करोगे और जितना आप पॉजिटिव रहोगे, उतना आपके लिए अच्छा होगा। I tell you the reason. काफी लोग है ना मेहनत कर रहे हैं, दस घंटा बारह घंटा चौदह घंटा ठीक है, लेकिन ये कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। सोच रहे हैं सर अभी ये पढ़ रहा हूं तो वो भूल गया, तो सर वो पढ़ा था तो दो दिन बाद भूल गया, तो आज जो पढ़ रहा हूं चार दिन बाद भूल गया, तो ये नहीं होने देना अपने साथ। अपना पे भरोसा रखो, जो पढ़ा वो याद आएगा। अपने इतने महीनों की मेहनत इतने आसानी से वेस्ट नहीं होती है। फॉर the timing लगेगा, भूल रहे हो, लेकिन उतना आसान नहीं है भूलना भाई। जितना याद करना आसान नहीं होता, उतना भूलना भी आसान नहीं है चीजों को, राइट? तो है ना, इसलिए तो एग्जाम के पहले हमको 1.5 डेज मिलता है ना रिवाइज करने के लिए। तो आप ये कभी मत अपने आप से एक्सपेक्ट करो कि क्या आप जो चीज आज पढ़ोगे डायरेक्टली एग्जाम में रिकॉल होएगी क्या। अरे उतना लंबा रिकॉल करना ही नहीं है। आप जो आज पढ़ रहे हो वो आपको एग्जाम के पहले रिवाइज करने मिलेगा। ये एश्योरेंस दो अपने आप को। जब ये एश्योरेंस दोगे ना तो आप बोलोगे हाँ यार एक दिन पहले तो एक बार और देखने मिलेगा ना, तो अपने को सब चीजें याद आ जाएगी, राइट? तो उसकी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि मेरे को याद आएगा नहीं आएगा, मैं कैसे रिकॉल करूंगा। You will be able to recall things, be assure of that, right? Second thing, जब मैं माइंड की बात करता हूं ना तो प्लीज Stay Positive, ठीक है। अगर आपको अपने ऊपर ही भरोसा नहीं है तो जब आप ही आपको ही लगता है कि आप क्लियर नहीं कर सकते, तो फिर अब भगवान भी ऊपर बैठा, भगवान सोच रहा है इसको तो लगता है ये तो क्लियर नहीं करेगा, चलो इसकी इच्छा पूरी कर देते हैं। तो जब भगवान इच्छा पूरी करने बैठा है तो ऐसा कोई इच्छा मांगना जो पूरी हो। तो Stay Positive, अंदर से खुद तो फील करो कि क्लियर करेंगे। आपकी प्रिपरेशन कैसी भी हो, देखो प्रिपरेशन कैसा होता है, हमेशा ऐसा लगता है अपना कम है दूसरे का ज्यादा हुआ है, मतलब अपने थाली का लड्डू अपने को खारा लगता है और दूसरे के थाली का लड्डू हमेशा मीठा लगता है अपने को, है ना। तो लगता है अपना कम है दूसरे का ज्यादा है। भाई सब एक ही नाव में तैर रहे है ना, जिसका जितना भी हुआ है, दो रिवीजन चार रिवीजन पांच रिवीजन, सबको लगता है मेरा कम हुआ है, राइट? तो it is also about staying positive यार, because जब आप पॉजिटिव रहोगे ना तो आप चीजों को फ्रेश वे में पढ़ोगे और आप ज्यादा पढ़ पाओगे एफिशिएंटली। जब एफिशिएंटली पढ़ोगे तो चीजें बेटर रिकॉल होगी। तो मेरा इस वीडियो बनाने का सिर्फ ये मकसद है, मुझे पता है सब मेहनत कर रहे हैं, आखिरी एक महीने में सब पढ़ते हैं, राइट? बस खेल यहाँ का भी है, ठीक है, इस बात का प्लीज ध्यान रखना। उसके अलावा अपने हिसाब से अपनी स्टडीज प्लानिंग करो, किसी को देखा देखी करने की जरूरत नहीं है। मुझे पता है आप अच्छा कर रहे हो, है ना, don't let that go down. इस लास्ट मोमेंट पे गिव अप मत करना, जितना खींच सकते हो खींच लो, ठीक है। लास्ट दस दिन है, मतलब उसमें घंटे मत गिनो अब कि मैंने दस घंटा पढ़ा बारह घंटा पढ़ा। मैं तो बोलता हूँ जितना पढ़ सकते हो पढ़ो। मतलब जब मैं बोला घंटे मत गिनो, उसका मतलब ये नहीं कि आप कम पढ़ो, मैं बोल रहा हूं अंधाधुन पढ़ो।
ऐसा होना चाहिए कि ना आओ देखा ना ताओ, सिर्फ पढ़ रहे हैं रोज, वैसा उतना उस लेवल का आपका डेडिकेशन आ जाना चाहिए अभी इस समय पे, ठीक है। बाकी चिंता करने की जरूरत नहीं। और काफी लोग, एक और चीज, अगर ये आपको समझ गया तो क्लियर है, माइंड ठंडा, पॉजिटिव और मस्त एकदम मेहनत से पढ़ाई करो। उसके अलावा आखिरी चीज़, काफ़ी लोग बोल रहे थे सर आप एग्जाम के पहले एफआर का मैराथन लोगे क्या? तो मैं लूंगा एफआर का मैराथन, वो मैंने स्केड्यूल भी कर दिया अपने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, तो आप उसको जाके वो नोटिफाई करके बटन होता है वहाँ क्लिक कर लो। चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि जब मैं मैराथन लूंगा तो आपको मालूम पड़ जाएगा। इस वीडियो को लाइक भी कर देना, उस वीडियो को भी लाइक कर देना, तो आपको मालूम पड़ जाएगा मैराथन में किस दिन पे क्या कराऊंगा, कितने बजे से कितने बजे तक रहेगा, सब डिटेल्स के लिए मैं अलग वीडियो बना दूंगा, तो चिंता मत करना, राइट। उसके अलावा एक Telegram Channel है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो भी ज्वाइन कर लो, वहां भी सब मैं नोटिफाई कर दूंगा। तो जो भी आपको एग्जाम के लिए प्लानर चाहिए एफआर का होता है ना, एग्जाम के पांच दिन में एफआर कैसे पढ़ेंगे, मैराथन कैसे यूज करेंगे, वो मैं शेयर कर दूंगा एक दो दिन के अंदर, ठीक है। तो उसका ज़्यादा लोड मत लो, बाकी अच्छे से पढ़ाई करो, मेहनत से पढ़ाई करो, ठीक है। मतलब एकदम बोलता ना अनुमति बोलता ना, आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी, ऐसे एकदम आग लगा दो, ठीक है, एकदम मजा आ जाएगा तुमको, ठीक है। तो टेक केयर एवरीवन यार, best of luck for studies, keep working hard यार, और एकदम आग लगा दो, ठीक है। चलो टेक केयर।